नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं नौलेजबज वराज के वडियो में हम बात करेंगे रिजनिंग के बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक के बारे में बात करेंगे ब्लेड रिलेशन को देखेंगे इस वडियो में जो कि बिहार इस्ट्रेट कोपरेटर बैंक लिए बहुत ज़्यादा उपियोगी टॉपिक है क्योंकि यहां से दो से तीन नमबर के कोशन पूछे जा सकते है या फिर आपको एक नमबर का मिसलैनियस में भी कोशन देखने को मिल सकता है इस टॉपिक से ठीक है न तो इस टॉपिक को ध्यान से देखेगा और बहुत ही असान टॉपिक है तो ध्यान से आप लोग अंध तक देखेगा और जहां भी डाउट होगा आप लोग कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं तो चलिए इस वडियो को सुरू करते हैं. वडियो शुरू करने से पहले दोस्तों छोटा सी रिक्वेस्ट है कि वडियो अच्छसलेगे न cig लाई करके चैनल लोगे शेड़ को प्लीज सब्स्क्राइब कीजिएगा तो सबसे पहले हम क्या करते हैं concept को समझते हैं कि इसके question को हम लोग कैसे solve करेंगे blood relation को तो सबसे पहले आपको ये समझना है कि जब भी male के बारे में बुला जाए तो male के लिए plus का sign यूज़ करते है female के लिए minus का sign यूज़ करते है मालीज ये साधी सुधा है husband और wife होगा तो हम लोग क्या करेंगे ऐसा sign यूज़ करेंगे child होगा इसका कोई बच्चा होगा मालीज ये b और c इसका बच्चा है तो क्या हो जाएगा चाल्ड के लिए हम लोग tree बनाएंगे ये होता है family tree होता है b का बच्चा कौन है d हो जाएगा male female पता चल गया दादा नानी दादा दादी ये सब आप लोग को पता होगा ठीक है कैसे बनेगा तो first day generation, second day generation मालीज जैशे जैशे first generation मतलब क्या हो गया मालीज एक family tree मनाते है पहले हो गया grandfather हो गया grandfather का बेटा हो जाएगा father हो जाएगा father का बेटा मतलब उसकाafterнов हो जाएगा आगे दीखेगा यह आप लोगो समझ में आगी होगा अब दोस्तों हम लोग पहला कोशन देखते हैं पहला कोशन आपके स्क्रीन पे आरहा होगा देखियेगा all the given member belong to same family सभी जो member है नहीं यहाँ पर एक ही family से belong करते है J is the brother of L तो सबसे पहले बनाईएगा J is the brother of L हम लोग यहाँ से बनाते है J जो है L का भाई है J किसका भाई है? L का भाई है तो J भाई है ना J के लिए क्या कीजिए? plus का sign कीजिए तो आप लोगों समझ में आगे होगा आगे दिखेगा आगे क्या लिखा हुआ? आगे लिखा हुआ है कि J is the brother of L हो जाएगा और J is the only son of R J जो हो जाएगा only son of R हो जाएगा इसका मतलब यह दोनों भाई बहन है मतलब यह बहन हो जाएगी L क्या हो जाएगी? बहन हो जाएगी उसके बाद देखेगा क्या लिखा हुआ है उसके बाद लिखा हुआ है कि W is the father-in-law of an L L का father-in-law कौन है? W है L का father-in-law कौन है? W मतलब L का किसी से साधी हुआ होगा अभी आम लोगों को नहीं पता किसी साधी हुआ बट किसी से तो साधी हुआ होगा W क्या है? father-in-law है मतलब यह क्या है? male है आगे दिखेगा D is the maternal grandfather of P D क्या है न? maternal grandfather मतलब D nana है P का D nana है P का और P male है इस line को अभी यूज़ नहीं करते हैं D nana है P का और P क्या है? male है Q is the only son of W Q जो है na W का equivalent एक ही बच्चा है तो Q एक ही बच्चा है son है मतलब यह plus हो जाएगा तो L का जो husband है वो हम लोगों मिल गया ठीक है? यहां तक हमने बना लिए अब आगे दिखेगा आगे क्या लिखा हुआ है? आगे लिखा हुआ है W is the grandfather of N and W is the grandfather of N हो जाएगा W किसका grandfather हो जाएगा? N का यहां पर N हो जाएगा ठीक है na N का grandfather कौन है? W यहां तक हमने किया उसके बाद क्या लिखा हुआ है? and C is the doubt of N C जो है na N की बेटी है यहां पर लिखा हुआ था D is the maternal grandfather of P मतलब D जो है नाना है P का D जो है वो नाना है P का तो D का साधी किसी के साथ तो हुआ होगा तो D का साधी यह R के साथ हुआ हमान लिगे यह नाना है तो यह मेल हो जाएगा यह फीमल हो जाएगी और बच्चा किसका होगा L का ही होगा मतलब इन दोनों का ही साधी हुआ है तो इनके ही बच्चे होगे तो यहां पर कौन सा हो जाएगा P और P क्या है अम्बेल दिया हुआ है तो देख सकते हैं कि D नाना हो गया P का तो यह question हमने बना लिया यह figure हमने बना लिया आप जो भी question दिया होगा इसको असानी से solve कर सकते हैं पहला question दिया हुआ है कि how L is related to C L और C का relation क्यासे है तो L देखेगा L कहां पे L कहां पे है देखेगा L यहां पे L female है और C कहां पे है C यहां पे है L और C का relation क्या हो जाएगा L और C का relation आप लोग देखेगे बताएगे कि L और C का relation क्या हो जाएगा ठीक है L का C के साथ relation मतलब इसके बच्चे का बच्चा तो यहां पे none of D होगा ठीक है न यहां पे क्या होगा none of D होगा क्योंकि वो L जो है वो मेरे हिसाफ से नानी होनी चाहिए maternal grand mother होनी चाहिए LC के लिए ठीक है न, यहाँ पर क्या हो जाएगा none of these हो जाएगा, मतलब option number E हो जाएगा, इस question का सही answer पहले का क्या हो जाएगा, option number E हो जाएगा, तो यह question आप को समझ में आगे होगा, आगे दिखेगा आगे अगला question क्या पुछा गया दिखेगा how P related to N, P का सम्बद N के साथ कैसे है अब P कहाँ पर, P यहाँ पर, N कहाँ पर, यहाँ पर तो P और N आपस में क्या हो जाएगे भाई हो जाएगे, यह दोनों क्या हो जाएगे क्योंकि, यहाँ पर, यहाँ पर, नानी का option दिया नहीं है maternal grand mother का option दिया नहीं है तो इसलिए हम लोग का, दोनों question बन गया अब दोस्तों हम लोग question number 2 को देखते हैं पहले question में 2 question दिये हुए थे, अब यह दूसरा question जो है एक number का question नहीं, यह भी exam में पुछा जाता है, दिखेगा mother is the mother-in-law of z father, z is the brother of y सबसे पहले लिखिए, z जो है न, y का भाई है z is the brother of a y, ठीक है, z हम लोगों को पता से लिगे है कि बेल होगा z is the brother of a y, उसके बाद दिखेगा क्या लिखा y, जबकि x is the father of m जबकि x क्या है, m का father है, तो यहाँ पे दूर पे कहीं लिख लिजए कि x जो है न, m का father है, ठीक है, यह हमने लिख लिख लिए अब लिखेगा, पहला line क्या लिखा हुआ है, x की जो मा है अब x की मा कौन हो जाएगी, x की मा माल लिजए कोई भी है माइनस हो गया, x की मा कोई भी है तो माइनस हो गया, x की जो मा है is the mother-in-law of z father, x की मा, z के पिता की mother-in-law है मतलब इसकी कोई बहन होगी, मतलब इस x की बहन होगी और उसका साधी किसी के साथ हुआ होगा, किसी आदमी के साथ हुआ होगा और z father, मतलब z का father यह होगा, यह जिस आदमी से साधी हुआ ठीक है, तो पहला वला statement complete होता है x की मा, x की मा, mother-in-law होगी, z के father की mother-in-law होगी, z के father की अब यह तो पता है कि male है, जब यह male होगा, तो इसकी बहन का साधी किसी से हुआ होगा, तभी तो यह z का father plus है, और उसकी सास यह है, minus, ठीक है, तो यह question थोरा सा अठ पटा है, ध्यान से देखे, figure minus सही बना दिया है, अब देखे question क्या पूछा गया, question पूछा गया है कि how x related to z मतलब x और z का relation निकाला है, तो x कहां पे, x x यहां पे, x कहां पे, अब z के साथ क्या relation है, तो x का, z के साथ क्या relation है, तो इसका सही answer हो जाएगा, maternal uncle, मतलब mama हो जाएगा, x किसका, z का mama है, ठीक है न, तो option number b देखे, mama दिया हुआ है, option number b इस question का सही answer हो जाएगा, तो हमने दोस्तो, question number 2 भी बना दिया, अब हम देखते है, अगले question को, question number 3 को देखते है, ध्यान से देखे हैं, question number 3 में क्या पुछा होगा, तो इस दिखे है, question number 3 में क्या पूछा है आप से, देखे, if a, if a is the brother of b, तो जो लिखा हुआ है, उसको लिख दिजए, a, b का भाई है, a is the brother of बी, ऐसे लिका हमने A is the brother of B, मतलब प्लस हो गया, उसके बाद दिखें A is the brother of B हो जाएगा C is sister of A, C जो है न A की sister है, तो यहाँ पर हम लिखते हैं C जो है वो A की बेहन है, ऐसा हमने लिख रही है, C A की बेहन है, उसके बाद D is the brother of E, D जो है वो E का भाई है, तो अब इसको रह बेहने दीजे, उसके बाद E is the daughter of B, E जो है B की बेटी है, E जो है वो B की बेटी है, यहाँ तक हमने किया, उसके बाद देखेंगा F is the father of C, F जो है न, इन तिनों का फादर हो जाएगा, क्योंकि यह तिनों आपस में क्या है, भाई बहन है, तो F is the father of C हो जाएगा, ठीक है, उसके बाद और कुछ छोटा हम लोग का एक लाइन चुट गया, कौन सा लाइन, D is the brother of E, D is the brother of E, मतलब D जो है न, वो E का भाई है, अब देखेंगा question क्या पूछा गया है, then who is the uncle of D, D का uncle कौन है, तो D का uncle कौन हो जाएगा, एक का पता है, B का हम लोग को नहीं पता है कि male तो option number A में क्या दिया हुआ है, A जो है न, D का uncle होगा, E का भी uncle होगा, तो देखेंगे, यह एक नमर का question पूछा जाता है, और कितने आसाली से हमने इस question को बना लिए, अब दूस्तों हम लोग को question नमर 4 को लेखते है, देखेंगा, ध्यान से question में क्या लिखा गया है, बहु was the mother in law of A mother, मतलब इसका साधी हुआ होगा, A की मा से, A की मा से इसका साधी हुआ होगा, तो यह B क्या है, प्लस में है, और A की मा का है, मतलब A की मा का, B की मा सास है, ठीक है, तो यह चीज़ हमने बना लिया, अब दीखेंगा, पूछा गया है, how A mother was related to B mother, A की मा, B की मा से कैस संबंदी थे, यह आपको बताना है, यहाँ पी क्या हो जाएगा, बहू हो जाएगा, यह जब यह सास है, तो यह बहू होगा, मतलब आपसा नंबर यह आपका सही एंसर होगा, तो देख सकते हैं कि कोस्तन दोस्तों बहुत घुमा के दिया गया है, बट एक नंबर का कोस्तन पेएगों कर आपके जाएएगा वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज लाइक करके चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें हमें सपोर्ट कीजेगा आशा करता हूं कि आज का दुन आप लोगो का काफी अच रहे हैं अगले वीडियो में पिर से मिलते हैं फ